दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज हम fatty liver की समस्या के बारे में बातें करेंगे क्योंकि आजकल ये समस्या भी एक आम बात हो गई है। तो दोस्तों एक्चुअल में ये fatty liver होता है क्या? आपके लिवर में अनवांटेड तरीका से लिवर के चारों ओर फैट जमा होना यानी वसा को जमा होना ही fatty liver की समस्या कहते हैं। ये फैट लिवर में क्यों जमा होता है, इसके पीछे बहुत सारा रीजन है। ये fatty liver की समस्या कितने प्रकार के होते हैं और ये फैट हमारे लिए कितना घातक है या नहीं भी, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि कोई भी पॉइंट छूट ना जाए। तो आइए जानते हैं fatty liver की समस्या का मेन रीजन्स क्या है। लिवर को फैटी होने के पीछे बहुत सारे कारण हैं। इनमें से अल्कोहल यानी दारू को एक्सेस और रेगुलर सेवन करने से और किसी भी बीमारी के लिए एलोपैथिक मेडिसिन यानी अंग्रेजी दवाइयों का लंबे समय के लिए सेवन करने से भी आपके लिवर फैटी हो जाती है। अल्कोहल के कारण लिवर में फैट जमा होती है तो इसको अल्कोहलिक fatty liver disease कहते हैं। इसके अलावा जितने भी सारे life style disease जैसे diabetes, obesity, बीपी यानी blood pressure, cholesterol को इम्बैलेंस होना, गलत खान पान की हैबिट और लैक ऑफ एक्सरसाइज के कारण भी लीवर में फैट जमा होती है। तो इस तरीक़े से अगर आपके लीवर में फैट जमा होती है तो इसको non alcoholic fatty liver disease कहते हैं। तो दोस्तों अब हम ये जानेंगे कि fatty liver कितने प्रकार के होते हैं, क्या ये फैट हमारे लिए घातक है या नहीं भी, तो इसके बारे में बारीकी से जानेंगे। तो दोस्तों fatty liver के दो कंडीशंस यानी दो अवस्था होती है, यानी ये दो प्रकार के होते हैं। पहला नास एन ए एस एस यानी नॉन अल्कोहलिक स्टीटोहेपेटाइटिस, जिस अवस्था में फैट के कारण लिवर के सेल्स के अंदर सूजन होना शुरू हो जाता है यानी इन्फ्लेमेशन शुरू हो जाती है और लिवर के सारे फंक्शंस को गड़बड़ करना शुरू कर देती है, जिसके कारण पेशेंट्स को बहुत हेल्थ प्रॉब्लम हो जाती है। लेकिन ये सिर्फ 15 टू 20 प्रतिशत fatty liver patients में ही ये समस्या होती है। बाकी 80 टू पचासी प्रतिशत fatty liver मरीजों में दूसरी कंडीशंस होती है, वो है प्लेन स्टीटोसिस और सिंपल स्टीटोसिस होती है। इस अवस्था में ये फैट लीवर को कोई भी नुकसान नहीं करती है, यानी लीवर फैटी होने के कारण यानी बावजूद भी कोई हेल्थ प्रॉब्लम नहीं दिखती है, यानी वो हेल्दी रहता है। इसीलिए fatty liver होते ही आपको डरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। दोस्तों अगर किसी को भी fatty liver की समस्या है तो उसको कैसे ठीक कर सकते हैं, यहाँ पे हम बहुत सारे उपाय और घरेलू उपचार को बताएंगे, तो इसे आप ध्यानपूर्वक सुनिए। शुरू में ही हमने बताया था कि ये एक life style disease से रिलेटेड एक समस्या है, तो इनका इलाज भी बहुत ही आसान तरीके से किया जा सकता है।
जैसे अगर आप blood pressure यानी बीपी का मरीज़ है तो blood pressure को बैलेंस रखिए, मोटापा है तो वजन को कम कीजिए, diabetes है तो शुगर लेवल को बैलेंस्ड बनाए रखिए और cholesterol को भी maintain रखिए। लेकिन ये सारे चीज़ बैलेंस्ड और maintain allopathic medicine medicine के सहारा लेके नहीं, बल्कि नेचुरल वेज को अपना के ही आपको बैलेंस और maintain करना है। तो इसके लिए आपको डेली एक्सरसाइज करना होगा। अल्कोहल अगर लेते हो, अगर आप दारू पीते हो तो इसको टोटली अवॉइड कीजिए। नेचुरल डाइट लीजिए, रॉ यानी कच्चा फूड को मैक्सिमम अपने भोजन में शामिल कीजिए। मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स साथ ही साथ एनिमल फूड को सेवन कम से कम कीजिए। फास्ट फूड को भी अवॉइड कीजिए। अगर ज़िंदगी में ये छोटी छोटी थोड़ी सी भी चेंजेस ला पाए तो ये fatty liver जैसी समस्या हंड्रेड परसेंट ख़त्म हो जाएगा। इसके अलावा ये दो नेचुरल और घरेलू उपाय को भी आप अपना सकते हो। पहला, रोज़ एक गिलास लौकी का जूस पिए और सुबह खाली पेट में एक चम्मच गोमूत्र का सेवन कीजिए। ये दोनों ही उपचार अति प्रभावशाली है fatty liver की समस्या से पूर्ण रूप से निजात पाने के लिए।
दोस्तों video पसंद आया होगा, अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ अपने रिलेटिव्स के साथ जितना ज़्यादा हो सके इस video को शेयर कर दीजिए, क्योंकि हो सकता है उनको ये video आपसे ज़्यादा ज़रूरत हो। अगर आपने अभी तक मेरा इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो video के राइट साइड में नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे प्रेस करके सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही साथ सब्सक्राइब बटन के राइट साइड में एक बेल आइकन आ जाएगा, उसको भी प्रेस करके ही ओपन कर दीजिए और उसके बाद ऑल को प्रेस कर दीजिए, ताकि इसमें कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस डालता हूँ या तो कोई भी हेल्थ से संबंधित कोई भी वीडियोस डालता हूँ तो उन सारा वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे और वो video देखने का मौका सबसे पहले आपको ही मिले। Wish you all the best. Thank you very much for watching this video. Bye bye.